Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास के थ्रू मैं एक सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ C G L tier two के लिए, और ये सीरीज़ एसएससी के दूसरे सभी एग्जाम जैसे steno, C H S L, M T S, C P O, इन सभी एग्जाम्स के लिए भी हाईली इंपॉर्टेंट रहेगी। इसमें मैं रियल क्वेश्चंस आपको सॉल्व करवाऊंगा C G L tier two के, और डेफिनेटली इनसे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो क्लास को। इस वीडियो क्लास में मैंने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन लिए हैं। दस क्वेश्चन है, लेकिन इन दस क्वेश्चन के थ्रू आपके करीब फोर्टी क्वेश्चंस आपके तैयार होंगे, क्योंकि क्योंकि चारों ऑप्शंस को मैं एक्सप्लेन करूंगा। और ये रियल क्वेश्चंस हैं, ऐसे ही सेम क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे C G L tier two में और एसएससी के दूसरे एग्जाम्स में। देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर वन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं the art of making firework. Firework मतलब जैसे हम दिवाली पर आतिशबाजी करते हैं उसको हम बोलते हैं फायर वर्क। तो art of making firework इसको हम क्या बोलते हैं? अब यहाँ पर देखिए ऑप्शंस जो हैं, क्रोमेटिक्स, क्रोमा हम बोलते हैं कलर को, कलर से संबंधित है क्रोमेटिक्स, ठीक है, तो ये इसका आंसर नहीं होगा। न्यूमिस्मेटिक्स, ये काफी बार पूछा जा चुका है, टीयर वन में भी ये आया है। न्यूमिस्मेटिक्स होता है कॉइन के कलेक्शन से रिलेटेड, ठीक है। पायरोटेक्निक्स इसका सही आंसर होगा, पायरोटेक्निक्स, क्योंकि कॉस्मेटिक्स इसका सही आंसर नहीं होगा। कॉस्मेटिक्स तो क्रीम पाउडर और इस तरह की चीजें होती हैं, तो पायरोटेक्निक्स इसका सही आंसर होगा। काफी अच्छा ये क्वेश्चन है। अब देखिए हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। पूरा वीडियो क्लास को पूरा एंड तक आप देखिए, बीच में स्किप मत करिए, इसमें काफी सारी इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बताऊंगा। Give off bubbles of gas, जैसे हम किसी चीज को फर्मेंट करते हैं, फर्मेंटेशन होता है, किसी चीज को हम सड़ाते हैं तो उसमें उसमें बुलबुले टाइप के उठने लगते हैं गैस के, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Give off bubble of gas. ये केमिस्ट्री में होता है, ये शायद आपने पढ़ा होगा। देखिए इफेस का मतलब होता है किसी चीज को मिटाना, इफेस, ठीक है। और इफ्यूज का मतलब होता है किसी चीज को फैलाना, जैसे खुशबू को फैलाना। ई फ्लोरोसेंस का मतलब होता है जब किसी प्लांट पे फ्लावर आने लगते हैं। तो एफरवेस इसका सही आंसर होगा, एफरवेस, ये इसका सही आंसर होगा। एफरवेस या एफरवेसेंट हम एक्साइटमेंट को भी बोलते हैं। कोई भी व्यक्ति या कोई भी व्यक्ति बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है तो उसको भी हम एफरवेसेंट बोलते हैं, ठीक है। तो सेकंड इसमें आपका सही आंसर होगा। आ, मेरा ई कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं C G L tier two के लिए, हालांकि ये tier one, tier two and tier three तीनों के लिए है। और ये इंटीग्रेटेड कोर्स है फुल इंग्लिश सेक्शन के लिए, सी जी एल के लिए, CPO, स्टेनो सभी के लिए इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं एक साल की वैलिडिटी के लिए। और इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, इंस्टामोजो का लिंक दे दूंगा, वहां से आपको पूरा डिटेल भी मिल जाएगा, प्राइस भी पता पड़ जाएगा। और कोई जानकारी इस कोर्स के रिलेटेड चाहिए तो इन नंबर्स पर आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं।
ये है क्वेश्चन नंबर थर्ड और यहाँ पर हम देखते हैं system of governance control by person of high intellectual ability. मतलब एक गवर्नमेंट को ऐसे लोग कंट्रोल करते हैं जो इंटेलेक्चुअल एबिलिटी रखते हैं या मेरिटोरियस स्टूडेंट हैं। तो इसका सही आंसर होगा मेरिटोक्रेसी, ठीक है, मेरिट यानी योग्यता। डेमोक्रेसी तो सिंपल लोकतंत्र होता है, ओलिगार्ची एक ग्रुप होता है वो कंट्रोल करता है पूरी गवर्नमेंट को। स्नॉब या स्नोबेरी हम एक ऐसी, एक ऐसे उसको बोलते हैं प्रोसेस को जिसमें एक व्यक्ति अपने क्लास या अपनी उच्च जाति पर घमंड करता है, अपने आप को सुपीरियर समझता है, उसको हम स्नोबेरी बोलते हैं। तो मेरिटोक्रेसी यहाँ पर इसका सही आंसर होगा। तो ये सीजीएल टीयर 2 के रियल क्वेश्चंस हैं और आप देख सकते हैं कि किस तरीके का लेवल होने वाला है सीजीएल टीयर 2 में। सडन एंड वायलेंट चेंज, देखिए कैटालिसिस इसका आंसर नहीं होगा क्योंकि कैटालिसिस तो उत्प्रेरक होता है, केमिस्ट्री में इसको हम यूज करते हैं। कैटाकॉम्ब ये रोमन एम्पायर में होता था जिसमें ज़मीन के नीचे सीमेट्री होती है जिसमें किसी व्यक्ति को मरने के बाद गाड़ते हैं, दफनाते हैं, वो है ये। और कैटेकिज्म ये क्रिश्चियन में होता है, क्रिश्चियन प्रिंसिपल की समरी होती है ये एक्चुअली। तो कैटाक्लिज्म सही आंसर होगा इसका, कैटाक्लिज्म। तो आप देख सकते हैं कि ऑप्शंस जो हैं काफ़ी क्लोज हैं और काफ़ी कंफ्यूजिंग हैं, ठीक है। A small waterfall और a group of waterfalls flowing down a rocky hill side is called. मतलब जैसे आप कभी हिल स्टेशन पर जाते हैं तो वहाँ पर पहाड़ों पर क्या होता है, कई सारे झरने नीचे की तरफ झरते रहते हैं, ठीक है। Group of group of waterfalls वो होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं। देखिए हरिकेन तो एक स्टॉर्म होता है, एक तूफान होता है, तो हरिकेन तो इसका आंसर नहीं होगा। स्ट्रीम एक पानी की धारा होती है, वोल्केनो ज्वालामुखी होता है, ठीक है। कैस्केड इसका सही आंसर होगा, कैस्केड, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं a noisy and bombastic speech address to a large assembly. A noisy and bombastic speech, देखिए रेटरिक एक ऐसी स्पीच होती है जो काफ़ी परसुएसिव या लोगों को लुभाने वाली होती है, जिसमें जिसमें फिगर ऑफ स्पीच का यूज़ किया जाता है, शब्दों का बहुत खूबसूरत तरीके से यूज़ किया जाता है, तो वो होता है रेटरिक। कैकोफोनी मतलब एक ऐसी आवाज़ जिस जो आपको सही नहीं लगे, अनप्लीजेंट हो, कोई भी कोई भी तीखी आवाज़, उसको हम बोलते हैं कैकोफोनी। हेरांग इसका सही आंसर होगा क्योंकि ऑरेशन का मतलब होता है सिंपल वक्ता या सिंपल कोई कोई भी भाषण देना, तो हेरांग इसका सही आंसर होगा, हेरांग, ठीक है। An instrument which records earth tremor, earth के जो जो भूकंप होता है, भूकंप के जो झटके होते हैं, उसको जो इंस्ट्रूमेंट मेजर करता है अर्थ के ट्रेमर को, उसको हम क्या बोलते हैं, ये काफ़ी बार पूछा जा चुका है, इसको हम साइस्मोग्राफ बोलते हैं, ठीक है। और बाकी के जो ऑप्शन हैं ये गलत हैं क्योंकि ये कंफ्यूज करने के लिए दिए गए हैं। मोनोग्राफ, मोनो वैसे एक होता है और ये एक्चुअली कंफ्यूज करने के लिए आपको दिए गए हैं, इसका सही आंसर होगा यहाँ पर साइस्मोग्राफ।
The practice of a women having more than one husband at the same time, मतलब एक ऐसा विवाह जिसमें एक औरत के काफ़ी सारे हस्बैंड होते हैं। ये एंशियंट टाइम में ये प्रथाएं चलती थी इस तरह की, बहु विवाह प्रथा या बहुपतित्व प्रभा विवाह, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, देखिए बहुत सारे हस्बैंड जब होते हैं एक, एक औरत के, तो उसको हम बोलते हैं पॉलीएंड्री। पॉलीगैमी, जब एक व्यक्ति की बहुत सारी वाइफ होती है उसको हम बोलते हैं पॉलीगैमी। पॉलीजिनी भी पॉलीगैमी ही है, ठीक है। और पॉलीफोनी मतलब बहुत सारी आवाज़ जैसे ऑर्केस्ट्रा में यूज़ होती है। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा पॉलीएंड्री, इसमें एक औरत के बहुत सारे हस्बैंड होते हैं। नाइन्थ हम देखते हैं स्पेशलाइजेज इन नोज डिजीज, एक ऐसा डॉक्टर जो नाक की डिजीज में स्पेशलाइजेज करता है उसको हम क्या बोलते हैं। देखिए ऑटोलॉजिस्ट जो है ये ईयर से संबंधित है, कान से संबंधित है। राइनोलॉजिस्ट, राइनो हम नाक को बोलते हैं तो राइनो ये सेकंड इसका सही आंसर है। एंडोक्राइनोलॉजिस्ट जो एंड्रोकोनी से संबंधित होता है, जो ग्लैंड्स होती हैं उससे संबंधित होता है ये। जेरेंटोलॉजी एजिंग या बुढ़ापे से संबंधित है। तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका राइनोलॉजिस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, appearance of object often stimulating the appearance of water. इसका मतलब ये है कि डेजर्ट में ये घटना होती है जिसको हम मृग तृष्णा बोलते हैं, और रेगिस्तान के ऊपर कभी-कभी ऐसा लगता है कि वहाँ पर पानी है बहुत सारा, एटमॉस्फेरिक कंडीशन की वजह से ऐसा होता है, इसको हम मिराज बोलते हैं, मिराज, ठीक है। रिफ्लेक्शन तो प्रतिबिंब होता है, जैसे आपकी जो छाया होती है। रिफ्लेक्शन एक्चुअली ऑप्टिक्स में यूज होता है, जिसमें जो लाइट या वेव्स जो होती है उसकी, उस, उसका डायरेक्शन से संबंधित है रिफ्लेक्शन, डायरेक्शन उसका चेंज हो जाता है, ठीक है। तो मिराज इसका यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। तो इस तरीके से ये सीजीएल टीयर 2 के रियल क्वेश्चंस हैं, और आगे भी मैं मिक्स्ड क्वेश्चंस आपको करवाऊंगा सीजीएल टीयर 2 के लिए। और ये क्वेश्चंस ना केवल सीजीएल बल्कि CPO, एमटीएस, स्टेनो इन सभी एग्जाम्स के लिए हाईली इंपॉर्टेंट रहेंगे। मेरा ई कोर्स यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहां से आ, मेरा जो हाईली इफेक्टिव ई कोर्स है टीयर 1, टीयर 2 एंड टीयर 3 के लिए इंग्लिश सेक्शन का, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन है तो इन नंबर्स पर आप बात कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.